Hello everyone, welcome back to our channel Step Up Educator. आज आ, हमारा जो वीडियो लेक्चर है वो इंडियन Constitution के टॉपिक पे ही है। हमने लास्ट लेक्चर में इंडियन Constitution के बारे में पढ़ा था कि किसने आइडिया दिया, किस ऑफ़र के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया, कब किया गया था और किस कंट्री के Constitution से हमने इंडिया के जो Constitution है इसके फीचर्स को बारो किया है। ये सब चीज़ें हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में कवर की थी। तो आज उसी टॉपिक का सेकंड पार्ट हम कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू हम जब हमने बार फीचर्स पढ़े थे इंडियन Constitution के, जो हमने बारो किए हैं अदर कंट्रीज़ के Constitution से, लाइक वो ब्रिटिश है, कैनेडियन है, यूएसएसआर है और भी बहुत सारी कंट्रीज़ से हमने किए हैं। और अब हम इसी लेक्चर को कंटिन्यू करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं हम अपना part second of Indian Constitution. Some constitution requires a special procedure for its amendment in a rigid constitution like American Constitution. कहते हैं कि कुछ Constitution की रिक्वायरमेंट्स होती हैं, मतलब हमें अगर कोई लॉ है उसको अमेंडमेंट करनी है, अमेंडमेंट मतलब उसमें कुछ चेंजेस लानी है। जैसे अमेरिकन के Constitution में ये चीज़ है कि वहाँ पे आप उनके जो कोई भी लॉज हैं वो अमेंड करते हैं, तो हमने उनसे ये आइडिया लिया और देखा जाए कि Constitution को इस वे में करना, सेम मैनर में करना है, लाइक जैसे ऑर्डिनरी लॉज होते हैं, मतलब उनको जब चेंज करना है ना तो वो एक कानून ही बनेगा, वो भी एक लॉ बनेगा। जैसे आ, हम अब आर्टिकल 370 की बात करें तो ये हमारा एक आर्टिकल मेंशन था Constitution में। अब इसको हमने क्या कर दिया, उसको अबॉलिश कर दिया हुआ है, तो वो एक अमेंडमेंट आ गया, वो एक चेंज आ गया Constitution में, एक चेंज आना, वो फ्लेक्सिबल भी हो सकता है और वो रिजिड भी हो सकता है। बट अगर हम इंडियन Constitution की बात करें तो जो रिजिडिटी है Constitution की वो हमने अमेरिकन Constitution से फॉलो कर रहे हैं, और अगर हम फ्लेक्सिबिलिटी देखें तो वो ब्रिटिश Constitution से हमने ये चीज़ को क्या कर रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं। बट अगर हम इंडियन Constitution की बात करें, ये is neither rigid nor flexible but synthesis of both. कहते हैं कि ये दोनों का कॉम्बिनेशन से बनाया गया है। अब अगर हम फेडरल सिस्टम, एक टर्म यूज़ होती है हमारे Constitution में, फेडरल सिस्टम का मतलब होता है कि गवर्नमेंट को डिवाइड कर देना उसकी पावर के अकॉर्डिंग, एक नेशनल लेवल पे जिसको हम सेंट्रल गवर्नमेंट कहेंगे और एक स्टेट लेवल पे जिसको हम स्टेट गवर्नमेंट कहेंगे। और कहते हैं कि इंडियन Constitution की बात करें, ये federal system of government show करता है। अब ये जो फेडरल सिस्टम है, जब मैंने आपको लास्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ाया था, हमने बोला था, मैंने बताया था आपको कि जो फेडरल सिस्टम है हमारे इंडियन Constitution का, ये कहाँ से, किस कॉन्स्टिट्यूशन से बारो किया गया है? ये कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन मतलब कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन से ये चीज़ का आइडिया लिया गया है। अगर हम इंडिया की बात करें तो गवर्नमेंट्स जो होती है वो दो लेवल पे होती है, एक स्टेट लेवल पे होती है और एक क्या होती है, सेंट्रल लेवल पे होती है। अगर हम, आपको पता है कि पंचायत और जो म्यूनसिपैलिटीज़ हैं ये थ्री टायर गवर्नमेंट में आती हैं, ये थर्ड टायर है हमारी सरकार का। आर्टिकल फर्स्ट जो आता है कॉन्स्टिट्यूशन का, ये हम आर्टिकल्स नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स में हम पढ़ेंगे, हम आर्टिकल्स, पार्ट, शेड्यूल्स, हम ये सब चीज़ें इसमें कवर करेंगे क्योंकि ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। अब jkssb का एग्ज़ाम का सिलेबस देखो, कोई भी पोस्ट के लिए सिलेबस होगा तो उसमें ये मेंशनड होगा टॉपिक। jkpsc का देखो वहाँ पे ये मेंशनड है, और सेंट्रल लेवल की एग्जाम्स देखो तो वहाँ पे भी ये टॉपिक्स क्या होते हैं, मेंशनड होते हैं। तो इसलिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, हमें इस टॉपिक में हर चीज़ को क्या करना है, कवर करना है। अब बोलते हैं जो आर्टिकल फर्स्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो बताता है कि India as union of states, इसका मतलब है कि जो इंडियन फेडरेशन है ये कोई स्टेट्स का एग्रीमेंट नहीं है। No state has the right to secede from the federation. अब देखो स्टेट दो गवर्नमेंट है। अब हम कभी जीएसटी की भी बात करें तो हम दो जीएसटी पे करते हैं, एक एसजीएसटी और एक सीजीएसटी। एसजीएसटी मतलब हम जो स्टेट का जीएसटी पे कर रहे हैं और सीजीएसटी मतलब जो हम सेंट्रल लेवल पे हम जीएसटी को क्या कर रहे हैं, पे कर रहे हैं। तो यही जो फेडरल सिस्टम का मतलब ही क्या होता है कि गवर्नमेंट को दो पार्ट्स में क्या कर देना, डिवाइड कर देना, one is in state level और other one is central level. अब कॉन्स्टिट्यूशन जो है हमारा इंडिया का, इसको अलग-अलग तरह से एक्सप्लेन किया है, किसी ऑथर ने कुछ कहा, किसी पॉलिटिशियन ने कुछ कहा। तो जो मॉरिस जोन्स थे उन्होंने कहा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बार्गेनिंग फेडरलिज्म। उन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के लिए एक टर्म दी। मॉरिस जो जोन्स थे इन्होंने इंडियन, अ, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए जो टर्म दी थी वो क्या दी थी, बार्गेनिंग फेडरलिज्म। अब, अ, जो केसी वेयर थे उन्होंने कहा federal in form but unitary in spirit. ये इंपॉर्टेंट है, कभी डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि federal in form but unitary in spirit ये किसके द्वारा, अ, Constitution Of India को डिस्क्राइब किया था, ये किया था केसी वेयर के द्वारा। एंड कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, अब ये जो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, अ, जो टर्म है Constitution Of India को डिस्क्राइब करने के लिए, ये किसके द्वारा दी गई है, ये दी गई है ग्रैनविल ऑस्टिन के द्वारा। अब अगर हम पार्लियामेंट्री सिस्टम की बात करें, हमारे दो एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, एक होता है नॉमिनल एग्जीक्यूटिव, एक होते हैं real executive. Sorry, nominal executive जो होते हैं ये स्टेट के हेड होते हैं, जैसे प्रेसिडेंट हो गए, और जो रियल एग्जीक्यूटिव होते हैं ये हमारी सरकार के हेड होते हैं, हमारी गवर्नमेंट के हेड होते हैं, लाइक जैसे प्राइम मिनिस्टर जो आगे ये रियल एग्जीक्यूटिव में आते हैं, और प्रेसिडेंट की बात करें तो ये नॉमिनल एग्जीक्यूटिव में आते हैं। Role of president is primarily ceremonial and prime minister Along with cabinet wields effective power. अब कहते हैं कि जो प्रेसिडेंट का रोल होता है वो क्या होता है, सेरिमोनियल होता है, मतलब प्राइमरीली सेरिमोनियल होता है, बट प्राइम मिनिस्टर जो होता है along with cabinet wields effective power. The Constitution Of India provides for a parliamentary form of government both at the centre and in the state. अब कहते हैं कि जो इंडियन का Constitution है ये पार्लियामेंट्री फॉर्म जो इंडियन गवर्नमेंट की है ये सेंट्रल और स्टेट लेवल दोनों पे बताता है। और जो आर्टिकल हमारा 74 और आर्टिकल 75 है इंडियन Constitution का, ये डील करता है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के साथ। किसके साथ डील करता है, ये इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है कि आर्टिकल 74 और 75 जो है ये किसके साथ डील करता है, तो आपको पता होना चाहिए कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के साथ डील करता है एट द यूनियन लेवल। और यू-, किस लेवल पे, सेंट्रल लेवल पे, यूनियन लेवल पे। And article 163 and 164 contain provision with regard to the states. अब सिक-, 163 और आर्टिकल 164 जो है ये किसके लिए हैं, स्टेट के लिए। और आर्टिकल 74 एंड 75 जो है ये डील करते हैं किसके साथ, parliamentary form of government at union level और at central level. The Indian Constitution establishes a judicial system that is integrated as well as independent. अब क्या है कि जो, अ, मतलब कहते हैं कि इंडियन Constitution जो है ये एक जुडिशियल सिस्टम भी बनाता है, किस लेवल पे, इंटीग्रेटेड लेवल पे भी और इंडिपेंडेंट लेवल पे भी। अगर सुप्रीम कोर्ट बात करें, ये हमारा इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम में सबसे टॉप पे आता है। इसके जो बिलो कौन आता है, सुप्रीम कोर्ट के बिलो आते हैं हमारे हाई कोर्ट्स। हाई कोर्ट्स के अगर हम इसकी हायरार्की की बात करें, अगर लेवल्स की बात करें, टॉप लेवल पे आ गया supreme court, then high courts, then district court और other lower courts. Below it there are high courts at the state level. Under a high court there is hierarchy of subordinate courts, that is district court and other lower courts. अब आपको देखो, अगर आप, अ, जम्मू कश्मीर की बात करें तो जो सुप्रीम कोर्ट है ये आ गया हमारा सेंट्रल लेवल पे जो दिल्ली में है। उसके बाद अगर हम, अ, हायरार्की की बात करें, फिर उसके बाद जो लोअर लेवल पे आता है उसको कहा जाता है हाई कोर्ट। हाई कोर्ट हमारे स्टेट लेवल पे होता है। जैसे जम्मू कश्मीर की बात करें तो जम्मू में जो हाई कोर्ट है जानीपुर के एरिया में लोकेटेड है। उसके बाद अगर हम बात करें तो डिस्ट्रिक्ट्स के कोर्ट आगे, जैसे रजौरी डिस्ट्रिक्ट का अलग होगा, जम्मू डिस्ट्रिक्ट का अलग होगा, पुंछ का अलग, रामबन का अलग, मतलब हर डिस्ट्रिक्ट के अलग अलग अपने कोर्ट्स होंगे। उसके बाद आगे हमारे लोअर कोर्ट्स। The term, अब इसके बाद अगर एक टर्म की बात करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर हम इसके बाद देखें तो एक टर्म आती है सेकुलर। अब इंडियन के Constitution के अंदर एक टर्म यूज़ की गई है जिसका नाम है सेकुलर।
ये forty second amend constitutional amendment 1976 का हुआ था, एक अमेंडमेंट हुआ था, चेंज लाया गया था, जिसका कौन सा अमेंडमेंट था, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी को क्या कहा जाता है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जा सकता है। पूछा जाता है कभी डायरेक्ट क्वेश्चन कि forty six, forty second constitutional amendment जो है ये कब किया गया, ये 1976 में किया गया। इसको क्या कहा जाता है, इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। इस इस अमेंडमेंट के, जब ये अमेंडमेंट लाया गया था या अमेंडमेंट हुआ था, उस टाइम पे किस चीज़ की एडिशन हुई थी या किस चीज़ की रिमूवल हुई थी, उसमें एक वर्ड ऐड किया गया था सेकुलर। अब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो वो एक क्या बोलती है कि हर रिलीजन्स को एक इक्वल रिस्पेक्ट देनी है, उसी के लिए ये जो टर्म थी ये यूज़ की गई थी। Universal adult franchise gives the right to vote to all adult citizens. अब क्या था कि अडल्ट फ्रेंचाइज वालों ने क्या किया, एक राइट दे दिया कि हर इंसान जो है, हर अडल्ट सिटीज़न जो है उसके पास राइट है कि वो क्या करेगा, वोट अपना देगा, regardless of wealth, income, gender, social status, race and और और एनी अदर रिस्ट्रिक्शन। कहने का मतलब है कि जो ये वोटिंग का कंसेप्ट था कि हर इंसान जो है ये वोट डालेगा, कोई भी अगर 18 ईयर से अबव एज का होना चाहिए और वो क्या करेगा, वोट के लिए वो उसके पास राइट है कि वो वोट डाले। ये नहीं है कि अगर वो आ, आ, उसकी जेंडर वो मेल है तो वही डालेगा या फीमेल है तो वही डालेगी, नहीं। Irrespective of gender, income, social status और any other restrictions. The voting age was reduced to 18 years from 21 years in 1989। पहले क्या होता था कि जो वोटिंग की एज होती थी, जिन जो वोट डाल सकते थे वो 21 ईयर्स के बाद जो लोग होते थे वो वोट डाल सकते थे। बट ये भी एक अमेंडमेंट लाया गया जो सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था 1988 का, उस अमेंडमेंट में ये चेंज लाया गया कि आज के बाद जब भी वोट डालने का टाइम आएगा तो ऐसा नहीं है कि 21 साल का इंसान ही वोट डाल सकता है, 18 साल के बाद जो भी होगा व्यक्ति होगा या फिर कोई फीमेल है या मेल है वो क्या कर सकती है, वोट डाल सकते हैं। Independent bodies, Election Commission of India, Controller and Audit General, UPSC, State PSC for bulwark of democratic system of government. अब क्या था, कुछ इंडिपेंडेंट बॉडीज़ बना दी। कुछ इंडिपेंडेंट बॉडीज़ बनाने का मतलब जैसे आपसे पूछा जा सकता है इलेक्शन कमीशन Of India ये किस बॉडीज़ में आता है, तो ये इंडिपेंडेंट बॉडीज़ में आते हैं। ये जो यूपीएससीज आ गए या स्टेट पीएससीज, पब्लिक कमीशन जो स्टेट लेवल पे है, जैसे जम्मू कश्मीर की बात करें तो Jammu Kashmir public service commission jkpsc जिसको कहा जाता है, ये आ गया, ये हमारी इंडिपेंडेंट बॉडीज़ हैं। अब क्या होता है कि इंडियन Constitution के अंदर इमरजेंसी प्रोविजंस भी लगाई जाती हैं। ये पार्ट 18 जो है Constitution Of India का, उसके अंडर ये क्या है, मेंशन है जब इमरजेंसी प्रोविज़न लगेगी। आर्टिकल 352 जो है ये नेशनल इमरजेंसी की बात करता है। और जब स्टेट में इमरजेंसी लगती है, मतलब स्टेट में एक ऐसी कंडीशंस आ, आ जाती हैं कि जब हमें प्रेसिडेंट रूल लगाना पड़ता है, तो ये इंडियन Constitution के किस आर्टिकल में मेंशन है, तो ये आर्टिकल 356 में मेंशन है। अगर हम फाइनेंशियल इमरजेंसी देखें, कभी-कभी क्या होता है कि हमारे इंडिया में भी इनकम के लिए, जैसे फाइनेंशियल स्टेटस जब डाउन होने लगता है तो हम फाइनेंशियल इमरजेंसी हम मेंशन कर देते हैं कि इंडिया में फाइनेंशियल इमरजेंसी चल रही है। तो ये किस इंडियन Constitution के किस आर्टिकल के अंडर है, तो ये आर्टिकल 360 के अंडर आता है। अब सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये थर्ड लेवल ऑफ, जब मैंने थर्ड टायर गवर्नमेंट की बताई मैंने आपको लास्ट, अ, स्लाइड में, उसमें मैंने आपको म्यूनसिपैलिटी और पंचायत के बारे में बताया था। तो वही जो अमेंडमेंट थी ये सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट है nineteen seventy thirty, uh, nineteen ninety two का सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट, ये क्या है, थर्ड टायर ऑफ गवर्नमेंट के लिए इसमें ये डिस्क्राइब किया गया था। जो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट है ये पंचायत्स के लिए है और जो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट है ये प्रोवाइड करता है for municipalities. Ninety seventh constitutional amendment act 2011 gives a constitutional status and protection to cooperative societies. अब क्या था, 2011 से पहले कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के लिए नहीं था। तो ट्वेंटी टू थाउजेंड इलेवन में क्या हुआ कि नाइन्टी सेवेंथ टाइम जो कॉन्स्टिट्यूशनल में चेंज लाया गया, एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लाया गया, जो किसके लिए था, जिसने एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस और प्रोटेक्शन दी किसको, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को। It made the right to form cooperative societies in a fundamental right, that is article 19। It added a new directive principle of state policy on promotion of cooperative society. इस अमेंडमेंट के थ्रू ही एक डायरेक्टिव प्रिंसिपल जो था वो हमारा ऐड किया गया। वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल कौन सा था, प्रमोशन ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज, जो आर्टिकल 43 बी में आता है। It added a new part nine B to the constitutional entitled the cooperative societies. अब ये आपसे कभी-कभी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो कोऑपरेटिव सोसाइटी में के लिए अमेंडमेंट हुई थी तो वो अमेंडमेंट कौन सी थी, वो नाइन्टी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट थी। कब की गई ये अमेंडमेंट, 2011 में, 2011 में ये अमेंडमेंट की गई थी। अब इसमें बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है प्रियम्बल।
अब प्रियम्बल क्या था कि एक कॉन्स्टिट्यूशन को प्रीफेस देना। अब इसके लिए भी कुछ लड़ाइयाँ लगी। कोई कहे कि प्रियम्बल हमारी कॉन्स्टिट्यूशन का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। एक केस कह रहा था कि जो प्रियम्बल है ये हमारी कॉन्स्टिट्यूशन का इतना इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है। इसी चीज़ के लिए इसमें कुछ कॉन्स्टिट्यूशन के जो प्रियम्बल था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, ये एक ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पे बेस्ड था, drafted and moved by Pandit Jawaharlal Nehru and adopted by the Constitution Assembly on 22 January 1947. जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई गई थी कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए, उनके पास जब ये ड्राफ्ट पहुँचा प्रियम्बल के लिए तो उन्होंने इसको अडॉप्ट कर दिया था कब? ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 1947 में। It was amended by forty second constitutional amendment act 1976 which added three new words, socialist, secular and integrity. आ गया ये टर्म। अब आपने अगर अच्छे से पीछे से वीडियो लेक्चर जो मैंने पढ़ाया देखा होगा तो पता याद आ गया होगा कि जो forty second constitutional amendment act 1976 था, इसको हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। इस कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के अंडर क्या हुआ था, एक टर्म ऐड हुई थी जिसको बोलते हैं सेकुलर। बट अगर हम देखें इसमें थ्री न्यू वर्ड्स ऐड हुए थे, सोशलिस्ट, सेकुलर एंड इंटीग्रिटी। अब दो केसेस थे, एक थे बेरुबारी केस, एक थी केशवानंदा भारती केस। दो जो बेरुबारी यूनियन केस था 1960 में, ये कहते थे कि प्रियम्बल जो है is not a part of constitution. But जो केशवानंदा जो भारती केस था, ये कहते थे कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया था, पहले सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ठीक है, उनका भी एक ओपिनियन आया कि प्रियम्बल जो है ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है। बट जब केशवानंदा भारती केस लगा तो सुप्रीम कोर्ट ने वो वाली जो ओपिनियन था वो उसको रिजेक्ट कर दिया और कहा कि preamble is a part of the constitution. अब सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया कि प्रियम्बल की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और constitution should be read and interpreted in the light of the grand and noble vision expressed in the preamble. फिर सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज़ मेंशन की कि जो कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ना और उसको इंटरप्रेट करना, ये सब चीज़ें हमें कहाँ से एक्सप्रेस होंगी, प्रियम्बल से ही एक्सप्रेस होंगी। In the L I C of India case जो 1995 में था, सुप्रीम कोर्ट ने अगेन बोला कि preamble held is an integral part of the constitution. अब जब केशवानंदा भारती केस की जजमेंट के बाद ये एक्सेप्ट किया गया कि प्रियम्बल जो है ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का क्या है, पार्ट है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो दोनों केसेस हैं, बेरुबारी केस और केशवानंदा भारती केस, इनकी समरीज पढ़ लेना। कभी-कभी डायरेक्ट इनकी स्टेटमेंट से क्वेश्चन आ जाता है कि बेरुबारी केस में क्या कहा था कि प्रियम्बल जो है कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है, बट केशवानंदा जो भारती केस था या L I C of India जो केस लगा था 1995 में, उन्होंने भी यही कहा था कि एल आई जो प्रियम्बल है ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर हमें कोई भी चीज़ इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन की रीड करनी है या इंटरप्रेट करनी है तो वो हम प्रियम्बल से ही डायरेक्टली कर सकते हैं। इसी के साथ हमारा ये जो कॉन्स्टिट्यूशन का टॉपिक है ये कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में लाएंगे आपके फंडामेंटल राइट्स जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, वो हम वन बाय वन करके फंडामेंटल राइट्स भी कंप्लीट करेंगे। अगर आपको ये वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें ताकि हर बच्चा जो है इस टॉपिक को पढ़ सके। Thanks for watching.